सो नमस्कार दोस्तों, Technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में आपके मोबाइल के dialer pad के, जहां से आप कोई भी नंबर जो है डायल करके किसी के पास कॉल करते हो, ये dialer pad आपका, ओके, इसके आपको तीन ऐसे secret trick के बारे में बताने वाला हूँ जो आपको पता होनी ही चाहिए यदि आप एक smartphone use karte हैं, आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो, ओके। ये तीनों सेटिंग लगभग लगभग सभी मोबाइल में मिल जाएगी, केवल आपको चेक करनी है और इनको जो है एक्टिवेट करना है अपने मोबाइल के अंदर। अब दोस्तों क्या वो तीन खुफिया ट्रिक है जो आपके dialer pad में छिपी हुई है, उसके लिए इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, हो सके तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों और चैनल को Subscribe भी जरूर करना, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में जितनी भी मैं वीडियो बनाऊंगा वो सभी आप तक पहुंच जाएगी, ओके। तो Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। अब दोस्तों जब आप अपने मोबाइल को कहीं भी, अ, जो है कॉल लगाने के लिए अपने इस तरीके से dialer pad को ओपन कर लेते हो और यहाँ से कोई भी नंबर डायल करके जो है डायल करते हो, ओके। क्या आप दोस्तों जानते हो कि आपके इस की पैड के अंदर तीन ऐसी secret setting है जो आपको पता होनी चाहिए। अब चलिए पहले सेटिंग के बारे में जानते हैं। पहले सेटिंग क्या है दोस्तों, यदि आप यहाँ पर ऊपर की साइड थ्री डॉट पर जाएंगे, ओके, यहाँ पर क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग के नाम से। इस सेटिंग वाले ऑप्शन में आप चले जाएंगे, ओके। यहाँ पर अब पहले से दूसरे नंबर पर एक सेटिंग मिलती है जिसका नाम है caller ID and spam protection. यदि आप इस पर क्लिक करते हो, रुकिए एक मिनट, ओके, जाइए मत, मतलब समझिए इस सेटिंग का क्या है, कुछ लोग तो जानते ही नहीं दोस्तों। एक्चुअली में हिया एक कंपनी है जो कि, अ, कॉलर स्पैम आइडेंटिफाई करती है, ओके। तो ये अब आपके मोबाइल में इनबिल्ड आ चुका है फीचर, आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। यदि यहाँ से आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे और यहाँ से ये सभी परमिशन को फॉलो करेंगे, इसको एग्री कर देंगे, ये ऑन हो चुकी है, ओके। तो अब क्या होगा, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ, लिखा हुआ है, यदि आपके पास किसी अननोन नंबर से कॉल आता है, कोई आपको बार-बार परेशान करता है या फिर स्पैम नंबर है, जैसे कि कंपनी वंपनी के कॉल वॉल आते रहते हैं, ओके, तो उसका नाम और फोटो आपको दिखाया जाएगा आपके मोबाइल की स्क्रीन पर, ओके। इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, केवल इसको ऑन करना है। अब जब भी आपके पास कोई कॉल करेगा उसका नाम और उसका फोटो आपको दिखाया जाएगा। ये आपके मोबाइल में ही इनबिल्ट फीचर आ चुका है, ओके। और इसको जो हैंडल कर रही है वो हिया नाम से जो है कंपनी हैंडल कर रही है। आप यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हो लिखा हुआ, ओके। अब दोस्तों यहाँ पर एक और ऑप्शन है नीचे के side, send name and number, तो आप इसको बंद कीजिएगा यदि आप नहीं चाहते कि मैं किसी के पास कॉल करूँ तो उसको जो है मेरा फोटो दिखाई दे, तो आप इसको बंद कर सकते हो, अदरवाइज इसको जो है ऑन भी कर सकते हो, ओके। तो पहले सेटिंग तो ये थी जो आप नहीं जानते आपके dialer pad में छुपी हुई है।
अब दोस्तों सेकंड सेटिंग क्या है आपके dialer pad की, उसके लिए ध्यान से समझना। आप फिर यहीं थ्री डॉट पर जाएंगे। अब यहाँ पर आपको दोस्तों एक ऑप्शन मिलता है, ओके, यहाँ पर देखिए ध्यान से, ओपन टू की पैड। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे यार इस सेटिंग का मतलब क्या है, ओपन टू की पैड, ओके। अब दोस्तों यदि आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो ओपन टू की पैड पर, ओके, तो अब क्या होगा दोस्तों। दोस्तों सपोज कर लीजिए यहाँ पर आपके नीचे रिसेंट, कॉन्टैक्ट और ये है कीपैड, इनके नंबर रहते हैं, ओके, ये सेटिंग रहती है आपके मोबाइल में। सपोज कर लीजिए आपने रिसेंट पर आकर इस एप्लीकेशन को क्लोज कर दिया यहाँ से इस तरीके से, लेकिन अब जब आप इसको दोबारा से ओपन करेंगे तो ये कीपैड पर ही ओपन होगी। इस सेटिंग का मतलब ये है। अब यहाँ पर ये सेटिंग बदल गई होगी, यहाँ पर आ गया ओपन टू लास्ट व्यू। यदि आप ये कर देते हैं ओपन टू लास्ट व्यू, अब इसका मतलब ये होगा, अब जैसे कि आप यहाँ पर रिसेंट कॉल चेक कर रहे थे अपनी जो है, ओके, इसमें dialer pad में, तो अब यदि यहाँ से आप इस एप्लीकेशन को क्लोज कर देते हैं तो यहाँ से डायरेक्ट कीपैड ओपन नहीं होगा, जो आपने लास्ट टाइम पर छोड़ा था ये स्क्रीन यही ओपन होगी, ओके। तो आप इसको भी यहाँ पर चेंज कर सकते हो यदि आप चाहते हो कि जब भी मैं इसको ओपन करूँ कीपैड आना चाहिए या फिर जो मैंने लास्ट में शो किया वो आना चाहिए, तो यहाँ से इस हिसाब की सेटिंग आप कर सकते हो। तो है ना दोस्तों, ये भी एक अल्टीमेट ट्रिक। अब चलिए बढ़ते हैं लास्ट और थर्ड ट्रिक की ओर। दोस्तों थर्ड ट्रिक क्या है, इसके लिए ध्यान से देखना। आपको फिर दोबारा से यहीं जाना है, सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पर सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है कॉल अलर्ट एंड रिंगटोन, इस पर चले जाएंगे। अब दोस्तों क्या आप जानते हो कि यहाँ पर आपको ऐसी ऐसी सेटिंग मिल जाती है, जैसे कि ये है play tone when call connect, okay. जब आप किसी के पास कॉल करते हो तो वहाँ पर जो है एक छोटी सी बीप बजेगी, आवाज़ आएगी कि हाँ फ़ोन कनेक्ट हो चुका है, और जैसे ही वो कट होगा तब भी आपको जो है आवाज़ आएगी आपके कान में, ओके, एक बीप बजेगी, उसका मतलब होगा फ़ोन डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ से इन दोनों सेटिंग को ऑन कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर वाइब्रेट पैटर्न आपको मिल जाते हैं, ओके। आप जो है हार्ट बीट का जो है पैटर्न लगा सकते हो, टिक टोक का लगा सकते हो, वोज का लगा सकते हो, जिग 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 का लगा सकते हो। तो आप अपने मोबाइल के वाइब्रेशन पैटर्न भी चेंज कर सकते हो जब आपके पास कॉल आएगी, ओके। तो ये तीन सेटिंग थी जिनको आप जो है कर सकते हो अपने dialer pad में, जिनका आप जो है फायदा उठा सकते हो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके जाना। तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।